हाय एवरीवन, तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं MEG-05 का, जो कि ब्लॉक फर्स्ट से है, यूनिट फिफ्थ Indian Aesthetics का टॉपिक, जिसका टाइटल है Sphota Theory. तो सबसे पहले देख लेते हैं इस थ्योरी को दिया किसने था। The theory of Sphota is given by Bhartrihari in his work Vakyapadaya. तो ये जो थ्योरी थी इसको सबसे पहले जो है Bhartrihari ने दिया था उनके वर्क वाक्यपदया में। Sphota theory originally found in Sanskrit language. जब ये थ्योरी फाउंड की गई थी तो इसको जो है संस्कृत लैंग्वेज में फाउंड किया गया था। This term is used in Sanskrit grammar Vyakarana, और इस टर्म का यूज जो है संस्कृत ग्रामर में किया जाता है। तो अब हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं कि Sphota शब्द का अर्थ क्या होता है। तो Sphota एक संस्कृत वर्ड है जिसका इंग्लिश में मीनिंग होता है बर्स्टिंग, ओपनिंग, स्पर्ट। मतलब किसी भी चीज़ की जो है एकदम से ओपनिंग होना जो है Sphota होता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि ये जो थ्योरी है ये किस बारे में है, ये जो है किस टॉपिक के ऊपर बेस्ड है। This theory relate to the problem of speech production. तो प्रॉब्लम ऑफ स्पीच प्रोडक्शन के ऊपर ये बेस्ड है। How the mind order linguistic unit into coherent discourse and meaning, कि जो ह्यूमन माइंड होता है वो किस तरह से काम करता है और कैसे जो है एक लैंग्वेज का जो मीनिंग है उसको अंडरस्टैंड करता है। तो Sphota Theory में यही बताया गया है, तो यही हम आगे डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट अब हम लोग जो है Sphota Theory की एक सिंपल सी डेफिनेशन देख लेते हैं। What communicates the meaning of a word or sentence is technically called Sphota. तो ऐसी चीज जो किसी शब्द के और किसी सेंटेंस या फिर वाक्य के अर्थ को बताती है, मीनिंग को बताती है, उसे कहते हैं Sphota. तो अगर आपको ये डेफिनेशन समझ में नहीं आई है तो कोई बात नहीं, मैं आगे इसको और ज़्यादा एलेबोरेट करूंगी। तो वर्ड के जो होते हैं दो फेसेस होते हैं, मतलब शब्दों के दो चेहरे होते हैं। एक होता है एक्सटर्नल फेस, एक होता है इंटरनल फेस। एक्सटर्नल फेस में आपका आता है साउंड, जिसे हम ध्वनि बोलते हैं हिंदी में, और इंटरनल फेस में आता है मीनिंग, जिसको हम अर्थ बोलते हैं। तो यहाँ पर आप जो है एक वर्ड को जो है दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। एक तो उसका सिर्फ और सिर्फ साउंड और सेकंड जो है उसका मीनिंग या फिर अर्थ। तो साउंड मतलब जैसे कि मैं आपको अभी बोल रही हूँ फॉर एग्जाम्पल एप्पल, तो मैंने एप्पल बोला तो आपने जैसे ही ये साउंड सुना आपके दिमाग में जो है एक मेंटल इमेज बन जाएगी कि एप्पल कैसा होता है, रेड कलर का होता है, दिखने में कैसा होता है। तो आपके दिमाग में वो जो इमेज है वो एकदम से जो है क्रिएट हो जाएगी। तो वो जो इमेज क्रिएट होती है उसी को हम जो है मीनिंग बोलते हैं, मतलब जो आप अंडरस्टैंड कर रहे हो उसको मीनिंग बोल रहे हैं। और जो साउंड है वो वो साउंड में कुछ भी हो सकता है, साउंड पैटर्न होते हैं, सीक्वेंस ऑफ लेटर होता है। तो साउंड में जो है आप प्रोनाउंस कैसे करेंगे, तो साउंड में बहुत सारी चीज़ें आती है, ग्रामर, ये सारी चीज़ें। बट मीनिंग या फिर अर्थ में यही आता है कि आप क्या समझ रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक कैट है, तो कैट से आप क्या समझ रहे हैं? जब मैंने कैट बोला तो आपके दिमाग में जो है एक मेंटल कॉन्सेप्ट बन रहा है, एक मेंटल इमेज बन रही है कि ये जो है चार लेग्स वाला जो है एक फरी जानवर है। तो अब आपके दिमाग में ये जो अर्थ आ रहा है इसका कैट से, मतलब जो मेंटल इमेज बन रही है उसको बोलते हैं मीनिंग। तो इंटरनल और एक्सटर्नल दो अलग अलग जो है फेसेस होते हैं एक वर्ड के। अब ये जो वर्ड का इंटरनल फेस है, मतलब जो मीनिंग और अर्थ है, इसी को जो है Sphota Theory बोलते हैं। कैसे, ये मैं आपको आगे समझाती हूँ। According to Bhartrihari, meaning is not conveyed from the speaker to the listener. तो Bhartrihari यहाँ पर कहते हैं कि जो शब्द का मीनिंग होता है वो जो स्पीकर जो मतलब जो बोल रहा है, जो आपसे बात कर रहा है और अगर आप सुन रहे हो तो वो स्पीकर आपको उस वर्ड का मीनिंग नहीं बता रहा है। Rather the spoken word serve only as medium to reveal and undercover the meaning. जबकि जो आप साउंड सुन रहे हो वो सिर्फ और सिर्फ एक माध्यम है जो आपके दिमाग में जो वर्ड है उसके मीनिंग को जो है वो रिवील करने में हेल्प कर रहा है। मतलब जो already which was already present in the mind of hearer, मतलब सुनने वाले के माइंड में जो है वो जो मीनिंग होता है उस वर्ड का वो पहले से प्रेजेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे मान लीजिए मुझे फ्रेंच लैंग्वेज आती है लेकिन आपको नहीं आती है, तो अगर मैं फ्रेंच में कोई वर्ड बोलूँगी तो क्या आपको सिर्फ उस साउंड से, मतलब मेरे बोलने से आपको समझ में आ जाएगा? नहीं आएगा। आपको समझ तभी आएगा अगर उसका जो मीनिंग है वो पहले से आपके दिमाग में होगा। तो ऐसा ही लैंग्वेज के साथ होता है। जैसे मान लीजिए मुझे इंग्लिश आती है, आपको सिर्फ हिंदी आती है, आपको इंग्लिश नहीं आती है, तो मैंने एप्पल बोला तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि मैं क्या बोल रही हूँ। लेकिन अगर मैं हिंदी में सेब बोलूँगी तो आपके दिमाग में जो है एकदम से वो जो मेंटल इमेज होती है वो एकदम से बनेगी, तो एकदम से आपको जो है वो मीनिंग जो है समझ में आएगा। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं Bhartrihari ji, the hearer is made conscious. जो हियरर होता है वो कॉन्शियस हो जाता है थ्रू हियरिंग द साउंड. वो जो साउंड होता है जब वो उसके कानों तक पहुंचता है तो उसका जो माइंड है वो कॉन्शियस हो जाता है, मतलब उसके माइंड में पहले से मीनिंग होता है। And the latent meaning is already present in the hearer minds. और जो लेटेंट मीनिंग होता है, जो छुपा हुआ मीनिंग होता है, वो ऑलरेडी जो है हेयरर के माइंड में होता है। तो वो जो है जैसे ही वो साउंड को सुनता है जो सामने वाला, तो उसको जो है एकदम से वो जो वर्ड है उसका मीनिंग जो है अंडरस्टैंड आज, मतलब उसको जो है उस मीनिंग का अर्थ जो है पता चल जाता है, वो अंडरस्टैंड कर लेता है उसका क्या अर्थ है। So this is the basic concept of Sphota. तो इसी को जो है Sphota बोलते हैं, यही बेसिक कॉन्सेप्ट है Sphota का। मतलब जो सामने वाला जो मीनिंग अंडरस्टैंड कर रहा है तो वो जो मीनिंग होता है वो ऑलरेडी उसके माइंड में होता है। और ये जो स्पोकन वर्ड्स होते हैं या फिर साउंड होते हैं, ये जो है स्टिमुलस का काम करते हैं। मतलब ये जो है आपके दिमाग में जो है एक तरह से आपके दिमाग को जगाते हैं कि वो जो वर्ड है आपके दिमाग के अंदर जाएगा और आपका दिमाग जो है एकदम से आपको उसका मीनिंग बता देगा। तो साउंड आपको कभी भी लैंग्वेज में मीनिंग नहीं बताता है, मीनिंग आपको ऑलरेडी पता होता है।
नेक्स्ट है it is of three kinds. तो Sphota Theory जो है तीन प्रकार की होती है, देख लेते हैं कौन कौन से। फर्स्ट है वर्णस्फोटा, सेकंड है पदस्फोटा, थर्ड है वाक्यस्फोटा। तो ये जो फर्स्ट है वर्णस्फोटा, तो वर्ण जो है हिंदी में बोलते हैं अल्फाबेट को, मतलब अल्फाबेट को बोलते हैं हिंदी में वर्ण। सो दैट वर्ण Sphota is refer to the meaning of letter. तो मीनिंग ऑफ लेटर को जो है वर्ण Sphota बोलते हैं, मतलब लेटर के मीनिंग को, लेटर के अर्थ को। नेक्स्ट है पदस्फोटा, तो पद हिंदी में बोलते हैं वर्ड को। This is the meaning of word. तो पदस्फोटा क्या हुआ, मीनिंग ऑफ वर्ड। नेक्स्ट है वाक्य Sphota, तो वाक्य बोलते हैं जो आपकी कोई लाइन होती है, कोई सेंटेंस होता है, उसको बोलते हैं वाक्य हिंदी में। तो वाक्य Sphota से आप समझ रहे हैं कि मीनिंग ऑफ वाक्य, जो मीनिंग ऑफ सेंटेंस है उसको बोलते हैं वाक्य Sphota. नेक्स्ट है philosophy behind this theory is that since varna, pada, vakya are all momentary, क्योंकि ये जो वर्ण, पद और वाक्य होते हैं सब के सब जो है मोमेंट्री होते हैं, बिल्कुल क्षणिक होते हैं, मतलब जब आप इनको बोलते हो तभी ये जो है गायब हो जाते हैं एक सेकंड के बाद, particularly when spoken. They are forever passing as next letter, और ये जो है फॉर एवर पास हो, होते रहते हैं next letter, next word, next sentence में इज प्रोड्यूस, जो भी हम जो है प्रोड्यूस करते हैं। जैसे मैं बोल रही हूँ I am eating, तो एकदम से सेंटेंस जो है खत्म हो गया, तो मैं जो दूसरा सेंटेंस स्टार्ट कर दूंगी। Bhartrihari says that there is no knowledge which can be expressed without its relation with words. तो Bhartrihari जी कहते हैं यहाँ पर कि दुनिया में ऐसा कोई नॉलेज नहीं है जिसको आप जो है एक्सप्रेस कर सकते हो बिना उसके रिलेशन के जो है किसी शब्द के साथ। मतलब आप जो है कोई भी नॉलेज जो है एक्सप्रेस करना चाहते हो तो उसके लिए आपको जो है शब्दों की जरूरत पड़ेगी। तो बिना शब्दों के आप जो है कोई भी जो नॉलेज है उसको एक्सप्रेस नहीं कर सकते, उसको बता नहीं सकते हो। नेक्स्ट है he analyse the act of speech as being made up of three stages. तो Bhartrihari जी ने जो है जो एक्ट ऑफ स्पीच है उसको एनालाइज किया और बताया कि ये जो है थ्री स्टेजेस में डिवाइडेड होता है। फर्स्ट है वक्रता ध्वनि, जिसको जो है वैखारी भी बोलते हैं। It means the actual sound spoken by the individual and heard by the listener. तो ये वही है कि जो एक्चुअल साउंड जो है स्पीकर के द्वारा बोला जा रहा है और लिसनर के द्वारा सुना जा रहा है। और इसमें जो है इंक्लूडेड होते हैं various differences of intonation, tempo, pitch, ये सारी चीज़ें जो है इसमें इंक्लूडेड होती है। तो ये वही साउंड है। मान लीजिए अगर फॉर एग्जांपल मैं आपको कुछ कोई वर्ड जो है फ्रेंच में बोलती हूँ, लेकिन आपको फ्रेंच नहीं आती है, तो आप उस साउंड को तो सुन लोगे लेकिन उसके अर्थ को जो है कभी भी समझ नहीं पाओगे जब तक आप जो है फ्रेंच नहीं सीखोगे। तो इसी को बोलते हैं वक्रता ध्वनि।
नेक्स्ट सेकंड स्टेज है प्राकृता ध्वनि, जिसको मध्यमा भी बोलते हैं। इट इज़ फोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर. तो ये जो है फोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर होता है या फिर साउंड पैटर्न होता है, जो हमारे माइंड में जो एक्सप्रेशन बनते हैं ये वही होते हैं, प्राकृता ध्वनि उसी को बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है वक्रता ध्वनि का जो है यूज़ किए बिना ही हम जो है मीनिंग जान सकते हैं किसी वर्ड का। तो इसमें जो है ऐसा भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाती हूँ। When somebody is reading silently, जब कोई जो है साइलेंटली रीड कर रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, प्राकृता ध्वनि का जो है यूज हो रहा है, यहाँ पर जो है वक्रता ध्वनि का यूज नहीं हो रहा है। तो जब कोई रीड कर रहा है साइलेंटली तब भी उसको जो शब्दों के मीनिंग है वो समझ में आ रहे हैं, जो सेंटेंस के मीनिंग है वो समझ में आ रहे हैं। तो इसको बोलते हैं प्राकृता ध्वनि। नेक्स्ट थर्ड स्टेज है Sphota, इसको जो है पश्यंती भी बोलते हैं। तो ये जो है इंटीग्रल लिंग्विस्टिक सिंबल होता है जो कि हमें जो है किसी भी मीन, किसी भी वर्ड का जो है मीनिंग बताता है, किसी भी वर्ड का मीनिंग निकालता है, which is the unit of meaning but it can't be pronounce और रिटन, बट इसे जो है प्रोनाउंस नहीं किया जा सकता है और ना ही इसे लिखा जा सकता है। और ये जो है प्राकृता ध्वनि से पैदा होता है। तो ये तीनों ही एक दूसरे के साथ जो है इंटरकनेक्टेड होते हैं, वक्रता, प्राकृता और Sphota. और ये तीनों ही जो है हेल्प करते हैं किसी भी वर्ड के मीनिंग को जो है निकालने में। मतलब ये जो तीनों है, इन तीनों की हेल्प से या फिर इन तीनों की प्रोसेस से ही जो हमारा मीनिंग है वो निकलता है। तो ये थी Sphota theory. आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.